जहिन साथियों देखिए आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो यूपी करेंट अफेरी स्टार्ट करने वाले हैं क्योंकि यहां से भी आपके एक्जाम में तीन से चार कोश्चन देखने को मिलते हैं और हम UPP करेंट आफेर जो स्टार्ट कर रहे हैं मान के चलिए अगर आपका इक्जाम जुलाई या अगस्त में होता है तो छे महींने का इस पहले का भी कवर कराना चाहिए तो मैं जंवरी से पहले के भी करेंट आफेर आपको कंप्लीट करा दूँगी तो मुस्किल से भी तेखे हम जन्वरी का कर रहे हैं जन्वरी की बात फैब्रवरी करेंगे और मार्च की करेंगे दो तीन क्लास में आपका यूपी करेंट अफेर जो most important चीज़े आपकी एक्जाम के लिए रहेंगी हम दो तीन क्लास में आपका करा देंगे करेंट अफेर चली जन्वरी की करेंट फैर हम देख रहेते हैं क्या क्या जरूरी चीज़े हैं आपकी एक्जाम के लिए देखें पहले तो स्वक्ष सर्वेक्षड जो पुरुश्कार है ये जो दिया गया है वो देखें जो स्वक्ष गंगा सहर है सर्वस्रेश्ट जो गंगा सहर है आपका वराडसी और प्रयाग राज इसको दिया गया है यूपी का ये जो जीला है वराडसी और ये प्रयाग राज ये क्या है सर्वस्रेश्ट क्या है गंगा सहर में स्वक्ष सर्वेक्षड पुरुश्कार में पहले नंब पुरसकार है, टोटल 19 लोगों को दिया गया है, यूपी के दो लोगों को दिया गया है, एक अनुस्का पाठक को दिया गया है, और एक आदित यादों को दिया गया है, आदित यादों का संबंध जो है वो खेल से है, अनुस्का पाठक जो है वो कला और संस्कृती से यूपी में दो लोग को दिया गया है एक किसको अनुस्का पाठक को जिनका संबंद कला और संस्कृति से हैं एक आधित यादव को दिया गया है जिनका संबंद खेल से हैं फिर नेक्स हम बात करेंगे नवा इंडिया फूड एक्सपो इसका अगर आयोजन पूछे का कहा हुआ है कब हुआ है एक से तीन दिसंबर के बीच हुआ है नवा इंडिया फूड एक्सपो का आयोजन और भागीदारी अगर देश पूछेगा कौन था इसमें तो भागीदारी जो देश था वो कौन था वियत नाम था मोस्ट इंपोर्टेंट है आप अच्छे से पढ़ इसको कि नवा इंडिया फूड एक्सपो अगर पूछेगा तो यह लखनव में आयोजन हुआ है भागीदारी देश पूछेगा तो वियत नाम फिर बात करेंगे इंडस फूड देखें यह दोनों थोड़ा सा सिमिलारिटी है दोनों में पर दोनों चीज़े क्या है अलग- इंडस फिर बात करेंगे यूपी के अयोद्या हवाई अड्ड़े का नाम बदल कर क्या रख दिया गया और अब क्या कर दिया गया है महर सी वाल में कि हवाई अड्डा कर दिया गया है महरसी वाल में कि हवाई अड्डा अयोध्य हवाई अड्डे का नाम बदल कर रख दिया गया फिर बात करेंगे जो इलाबाद उच्छ नेले है वहाँ के मुख्यनाईदीस कौन बने है इस समय निट किये गए है तो ये बने है अरुड भनसाली अरुड भनसाली को क्या बनाए गया है हाई कोट इलहाबद हाई कोट की क्या बने निउट किया गया इनको मुखे नायधीस बनाए गया कौन अरुड भनसाली जन्वरी में जिन जिन लोग का निधन हुआ है और जिनका संबंद यूपी से है उनका नाम देख लेते हैं और वो किस चीज से संबंदित है वो भी देख लेते हैं देखे अभी निधन हुआ है डाक्टर प्रभा अत्रे का ये जो थी वो किराना घराने की मसबूर सास्त्री गाईका थी कौन प्रभा अत्रे और इन्हें 2022 में पदम विमुसर्ट से क्या किया गया है समानित भी किया गया है कौन डाक्टर प्रभा अत्रे ये किस घराने से समंदित है किराने घराने से समंदित है बात करेंगे उस्ताद रसीद खान का इनका भी अवी निधन हुआ है हाली में और ये हिंदुस्तानी सास्त्री गायक है कौन उस्ताद राशित खान और इनका अगर यूपी के बंदायू में इनका क्या हुआ है जनम हुआ है बंदायू जिल्य में और इनका संबंद जो है वो रामपूर घराने से है उस्ताद रामपुर खराने से संब्दिक हैं जनम हुआ है इनका बंदायू में और यह हिंदुस्तानी क्या है सास्त्रिय गायक है उस्ताद रसिद खान और बात करेंगे मुनबवर राडा की यह जो थे वह क्या थे मसगूर उर्दू सायर थे कौन मुनबवर राडा और यह यूपी के राइबर एली से संबंद रखते हैं कौन मुनबवर राडा और इनके मोस्ट इंपोर्टेंट इनका एक किताब है साह दाबा इसके लेने क्या मिला है साहित अकादमी पुरसकार भी मिला है फिर अबात करेंगे नेक्स्ट आयोध्या जंग्संग का नाम बदल कर क्या कर दिय मैंने जिए और यौध्या धाम कर दिया फिर बात करेंगे अगर यह आपसे ये कोश्म पुछे कियो पिक चोथे कारवाहत को याफिंद का ど 이거 में बनाए गया है लेकि उसको हम अप्देट कर देगे अभी जो हैं वह कर प्रशांत कुमार को पिंकी डॉकुमेंटरी थी उसी की पिंकी थी उनको क्या बनाए गया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड अमबेस्टर बनाया गया है किसको पिंकी को फिर हम आगे बात करेंगे केंद्र सरकार गरा लखनव में लखनव में उन्नत बाल चिकित्सा केंद्र स्थापित करने की घोशड़ा की गई है कहाँ पर लखनव में क्या उन्नत बाल चिकित्सा केंद्र स्थापित करने की घोशड़ा केंद्र सरकार दोरा किया गया है लखनव में बात करेंगी नेक्स टुल दैस का पहला सैनिक स्झुल का मत्हुरा में मत्हुरा के विर्णा वरं में लड़कियों के लिए डैस का पहला सैनिक स्झुल का मत्वाटन किया गया है नेक्स हम बात करेंगे पहला तेयरता हुआ रेस्टोरेंट जो बनाए उद्घाटन हुआ है उसका वो कहा किया गया है तो प्रयाग राज में किया गया है और किसके दोरा उद्घाटन किया गया है योगी आदित नाच के दोरा किया गया है आगे बात करेंगे स्वाक्ष सर्वेक्षड के अनुसार यूपी का जो नोएडा है वो सबसे स्वाक्ष सहर गोशित हुआ है अगर पूछेगा स्वाक्ष सर्वेक्षड के अनुसार सबसे स्वाक्ष सहर यूपी का कौन साथ जिला गोशित किया हुआ है तो यह हो जाएगा आपका नोएडा और अगर गंगा वाले सहर में पूझा जाएगा कि सर्वस्रेस्ट गंगा सहर में तो वो आपका हो जाएगा बराडसी पहले नमबर पर दूसरी नमबर पर आपका प्रयाग राज यूपी के जो इतावा जिला है वहां का जो चंबल अभ्हारण है उसको डालफिन अभ्हारण के रूप में मानता देने का प्रस्ताओ किया गया है और नेक्ट हम बात करेंगे अटल भूजल योजना की रैंकिंग में यूपी जो है वो प्रथम इस्थान पर है अटल भूजल योजना कैसे योजना है हर घर नल नल से जल पहुचाने की योजना है और इसमें यूपी जो है वो आपका प्रथम इस्थान पर है बात करेंगे खेल नीती खेल नीटी बनाने वाला उत्तर परदेश क्या है? देश का पहला राज्य बना है बात करेंगे ODOP के लिए UP को क्या मिला है? राश्टिय पुरस्कार मिला है अगर जनपत की बात करेंगे राश्टिय पुरस्कार और जिले में बात करेंगे अब बात करेंगे आयुस्मान कार्ड बनाने में यूपी क्या है प्रथम इस्थान पर है अब तब 4.85 करोड आयुस्मान कार्ड बनाए जा चुके हैं आयुस्मान कार्ड बनाने में यूपी प्रथम इस्थान पर है अटल भुजर योजना की रैंकिंग में यूपी प्रथम इस्थान पर है अग्रमिलाहे